Hello my dear friends, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी लोगों का RPSC adda के यूट्यूब चैनल पर। And this side doctor Rajat Khandelwal, मैं आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं स्वागत करता हूं उन सभी विद्यार्थियों का जो हरियाणा से हैं और जो तैयारी कर रहे हैं pgt commerce की, जिनको बनना है इस बार फर्स्ट ग्रेड लेक्चरार और जो पढ़ाना चाहते हैं स्कूल के अंदर इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ वाले विद्यार्थियों को, उन सभी विद्यार्थियों का मेरा बहुत बहुत सम्मान है। उन सभी विद्यार्थियों का मेरी तरफ से बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि आज की जो हमारी क्लास है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है उन विद्यार्थियों के लिए जो हरियाणा से है और pgt commerce की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि मैं आप लोगों का जो संपूर्ण सिलेबस है अकाउंटेंसी का, उसके चैप्टर वाइज आप लोगों को एमसीक्यूज करा रहा हूं। पर लेकिन इस क्लास को अच्छी तरीके से समझने के लिए, इस क्लास की शुरुआत करने से पहले मैं आप सभी लोगों को कुछ जानकारी देना चाहता हूं और वो जानकारी आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो सबसे पहले मैं आप सभी स्टूडेंट्स को मेरे बारे में कुछ बताता हूं। एक छोटा सा इंट्रो मैं आपको मेरे बारे में देना चाहूंगा। My self doctor Rajat Khandelwal, और मैंने कंप्लीट किया है एमकॉम, साथ में मैंने करी है पीएचडी, वो भी कॉमर्स के अंदर। थर्टीन प्लस मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस है और अब तक मैं एक लाख से भी ज्यादा विद्यार्थियों को ऑनलाइन और ऑफलाइन मिलाकर पढ़ा चुका हूं। अगर आप लोग हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो उसके लिए आपको दो बातों का बेहद ध्यान रखना है। बात नंबर एक, जिस चैनल पर अभी आप हो, जिस चैनल पर अभी आप क्लास देख रहे हो, उस चैनल को भगवान का नाम लेकर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। उसका रीजन ये है कि RPSC adda पूरे भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कॉमर्स के क्षेत्र में जितनी भी सरकारी वैकेंसी निकलती है उसकी प्रिपरेशन कराता है। तो ये चैनल सब्सक्राइब करने में आपको एक परसेंट भी नुकसान नहीं होगा, ये मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं। सेकंड बात मैं आपको बताना चाहूंगा और वो ये है कि अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन करें। अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करेंगे तो उससे आपको क्या बेनिफिट मिलने वाला है, उससे आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि जो क्लास हम लोग यहाँ पर लेते हैं ना, उसका लिंक हम आपको टेलीग्राम पर देते हैं। इसके अलावा जिस पीडीएफ का मैं इस्तेमाल करता हूं वो पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम पर मिलती है। और इसके साथ साथ और इसके साथ साथ कोई महत्वपूर्ण सूचना अगर हमको आपको देनी है तो उसके लिए भी हमारे पास आपके साथ जुड़े रहने का एक ही माध्यम है, वो है टेलीग्राम ग्रुप। इसी के साथ हम लोग आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात ये भी बताना चाहते हैं कि अगर आप लोगों ने देखो मन तो बना लिया, सर मन बना लिया है कि हमको तैयारी करनी है और हमको तो भाई सरकारी नौकरी को हासिल करना है, कंफ्यूज है सर कहां से प्रिपरेशन करें, कौन हमको हमारे सारे कंटेंट को प्रोवाइड करवाएगा, कौन हमें हमारे चैप्टर्स के बाद में एमसीक्यूज देगा, कौन हमको नोट्स देगा, कौन हमको क्लासेस देगा, कैस कौन है ऐसा प्लेटफॉर्म, कोई है क्या? बिल्कुल है, RPSC adda.
RPSC adda ने अपनी एप्लीकेशन पर आप लोगों के लिए एक स्पेसिफिक कोर्स बनाया है जिसके अंदर आपको कंप्लीट सिलेबस हम कराएंगे, इंग्लिश और हिंदी माध्यम में आपको नोट्स देंगे, इंग्लिश और हिंदी माध्यम में आपको क्वेश्चन बैंक देंगे, वो भी विद आंसर। और इसके साथ साथ आपको ये जो कोर्स मिलने वाला है ना, ये बहुत ही रीजनेबल प्राइस पे मिलने वाला है, जो कि है वन फोर डबल नाइन। नया साल है और न्यू प्रिपरेशन ईयर है, इसकी जो मेन लागत है वो थ्री ट्रिपल नाइन है, पर लेकिन अभी आप लोगों को हैवी डिस्काउंटेड रेट पे मिल रहा है और इसका कीमत आपको अदा करनी है वन फोर डबल नाइन। तो आज ही आप अपना मोबाइल उठाएं, वन फोर डबल नाइन में कोर्स ले और अपने सपनों को पूरा करने के लिए पहली सीढ़ी को स्टार्ट कर दे। इसी के साथ मैं आपको एक लास्ट बात और बोलना चाहूंगा, चिंता मत करो, क्वेश्चन भी कराऊंगा, पर कुछ बातें होती है जो कहनी पड़ती है और हमारे पास में कहने के लिए एक ही माध्यम है, वो है यूट्यूब। तो लास्ट एंड फाइनल बात मैं ये बोलना चाह रहा हूं, आप में से कई ऐसे विद्यार्थी होंगे जिन लोगों को अकाउंट्स आती है, जिन लोगों को हो सकता है बिजनेस आती हो, जिन लोगों को हो सकता है इकोनॉमिक्स आता है, उनको डिटेल नहीं करनी, उन्हें तो केवल प्रैक्टिस करनी है। उनको प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चंस चाहिए, तो उसके लिए भी आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम है ना आपके साथ, कहा था ना मैंने, हम हैं आपके साथ। हम लोगों ने क्या किया है, chapter wise, subject wise question series तैयार करी है। अगर आप लोगों को अकाउंट्स के थाउजेंड से भी अधिक एमसीक्यूज चाहिए तो आप हमारा ये वाला कोर्स परचेस कर लो, इसमें केवल क्वेश्चन से क्वेश्चन मिलेंगे। और ये कोर्स मात्र और मात्र बताऊं कितने रुपए का है, एक डेयरी मिल्क की कीमत के बराबर, जो कि है निन्यानवे रुपए में। 99 रुपीस के अंदर आपको थाउजेंड से भी ज्यादा सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चंस मिलने वाले हैं और इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको कहीं पर भी नहीं मिलने वाली है। तो है ना बहुत काम की बात। चलिए गाइस, तो करते हैं हम लोग हमारी आज की इस क्लास की शुरुआत, और मैं आपको कराऊंगा आज हमारे इस चैप्टर के एमसीक्यूज। तैयार रहिएगा और हाँ, साथ के साथ कमेंट करते रहिएगा, क्योंकि टू वे कम्युनिकेशन होगा ना तो पढ़ाने और पढ़ने का मजा ही कुछ और होता है। तो करते हैं हम स्टार्ट आज की इस क्लास को। तो क्लास हम लोग कर रहे हैं स्टार्ट। चैप्टर का नाम आप सभी विद्यार्थी जानते हैं, Bills Of Exchange, जिसको हिंदी में कहते हैं विनिमय विपत्र। तो Bills Of Exchange के क्वेश्चंस आप लोगों को मैं यहाँ पे कराने जा रहा हूं। पहला प्रश्न आप लोगों के सामने स्क्रीन पर ये रहा कि which of the following instrument can not be made payable to bearer. पहला ही प्रश्न बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, आपको इसका आंसर देना है बच्चों। क्वेश्चन तो मैंने आपको पढ़ दिया, कमेंट सेक्शन में आप मुझे आंसर देंगे। अगर जो बच्चा रिकॉर्डेड देख रहा है वो भी कमेंट करके आंसर देवें। जब तक आपको मैं नहीं बता दूं इसका सही उत्तर क्या है तब तक आपको इसका देना होगा आंसर गाइस। तो कमेंट में आप लोग आंसर देना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं आप सभी स्टूडेंट्स के आंसर का कर रहा हूं वेट। तो क्वेश्चन आपको नजर आ रहा होगा स्क्रीन पर, क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर, सभी लोग देख रहे हैं क्या है क्वेश्चन, इसका आंसर दीजिए। मैं आप सभी लोगों के आंसर्स का कर रहा हूं वेट।
क्वेश्चन आपको दिख रहा है, which of the following instrument can not be made payable to bearer. इनमें से ऐसा कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो कि बियरर को पेएबल नहीं है? इनमें से ऐसा कौन सा इंस्ट्रूमेंट है गाइस जो कि बियरर को पेएबल नहीं है, ये आप लोगों से पूछा जा रहा है। इनमें से ऐसा कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो कि बियरर को पेएबल नहीं है? Option A promissory note, option B bank cheque, option C bills of exchange and option D accommodation of bill. बोलिए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? आपको इसका जवाब देना है, क्या होने वाला है इसका करेक्ट आंसर बताइए बच्चों। जो बियरर को पेबल नहीं है, इनमें से ऐसा कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो can not be payable to bearer, मतलब which of the following instrument can not be payable to bearer. Promissory note का मतलब होता है प्रतिज्ञा पत्र, प्रॉमिसरी नोट का मतलब होता है गाइस प्रतिज्ञा पत्र, बैंक चेक का मतलब होता है चेक, Bills Of Exchange का मतलब होता है विनिमय विपत्र और अकोमोडेशन बिल का मतलब होता है सहायतार्थ बिल। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर है गाइस वो प्रॉमिसरी नोट है। ऑप्शन ए पे आपको टिक लगाना है, प्रॉमिसरी नोट प्रतिज्ञा पत्र। तो बच्चों which of the following instrument can not be made payable to bearer, इनमें से ऐसा कौन सा Bills Of ऐसा कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो बियरर को पेएबल नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों कौन? प्रॉमिसरी नोट। बियरर को पेएबल नहीं है, इसका आंसर प्रॉमिसरी नोट होगा, क्योंकि बैंक चेक जो बियरर है उसी को उसका अमाउंट मिलेगा, Bills Of Exchange में जो बियरर है उसी को अमाउंट मिलेगा, अकोमोडेशन ऑफ बिल में जो बियरर है उसी को अमाउंट मिलेगा, पर लेकिन प्रॉमिसरी नोट के केस में जो बियरर है ना उसको अमाउंट नहीं मिलेगा। ठीक है, चलिए सेकंड क्वेश्चन आपके सामने, a bills of exchange is draw by a, बताओ बच्चों Bills Of Exchange कौन ड्रॉ करता है? Option A creditor, option B debtor, option C share holder, option D debentures. एक विनिमय विपत्र बताओ किसके द्वारा लिखा जाता है, कौन लिखता है और किस पर लिखता है? तो मैं आपको समझाना चाहूंगा कि विनिमय विपत्र कौन लिखेगा और किस पर लिखेगा। ठीक है, तो बच्चों विनिमय विपत्र लिखा जाता है बताओ किसके द्वारा? विनिमय विपत्र लिखा जाता है क्रेडिटर के द्वारा, और वो भी किस पर लिखा जाता है? डेटर पर लिखा जाता है, और इसको डेटर ही एक्सेप्ट करता है। ठीक है ना, क्रेडिटर का मतलब होता है लेनदार, डेटर का मतलब होता है देनदार। विनिमय विपत्र कौन लिखता है? क्रेडिटर लिखता है। किस पर लिखेगा? डेटर पे लिखेगा। यहाँ पे क्रेडिटर कौन है? विक्रेता, और डेटर कौन है? क्रेता। माल बेचने वाला व्यक्ति है क्रेडिटर, माल खरीदने वाला व्यक्ति है डेटर। बिल कौन लिखेगा? क्रेडिटर, क्योंकि जो पैसा मांगता है ना वही बिल लिखता है। तो इसका जो आंसर होगा ना वो ऑप्शन ए होगा गाइस, ऑप्शन ए क्रेडिटर। आपको लॉक लगाना है क्रेडिटर पे, क्रेडिटर इसका बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन ए। समझ रहे हैं आप? बिल्कुल आप में से कुछ स्टूडेंट्स ऑप्शन ए बोल रहे हैं, बिल्कुल सही बोल रहे हैं। अलका का आंसर बिल्कुल सही है, मीनाक्षी आपका बिल्कुल सही आंसर है, वेरी गुड। यहाँ पर जो भी बच्चे क्लास में हैं वो मेरी बात को मान भी रहे हैं, आंसर भी दे रहे हैं।
आप लोग भी कमेंट भी करते रहें, आंसर्स भी देते रहें, तो ही आपको मजा आएगा। मेरी क्लास आपको ऐसे लगेगी जैसे आप एक टेस्ट दे रहे हो और मैं हैंड टू हैंड उस टेस्ट पेपर का आप लोगों को सोल्यूशन करा रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। 1 जनवरी 2005 को एक्स ने एक बिल ड्रॉ किया है वाई पर 20,000 का। मतलब कि 1 जनवरी 2005 के दिन कोई एक्स करके पर्सन है जो वाई पर एक बिल ड्रॉ कर रहा है, 20,000 का बिल ड्रॉ कर रहा है, 3 महीने का बिल ड्रॉ कर रहा है। आपको मैच्योरिटी चाहिए उस बिल की, मतलब उस बिल की अपने को मैच्योरिटी कैलकुलेट करनी है। हम उस बिल की क्या कैलकुलेट करेंगे, यहाँ पे मैच्योरिटी पीरियड अपने को कैलकुलेट करना है। कैसे करेंगे कैलकुलेट बताऊं मैं आपको, चलिए सभी लोग ध्यान से देखना कैसे करेंगे। देखो 1 जनवरी 2005 को अपन ने बिल लिखा, ठीक है, और उसके बाद कितने महीने का बिल लिखा जी, 3 महीने का बिल लिखा। 3 महीने का बिल लिखा, ये बात मानते हो? चलो वेरी गुड। अब मुझे बताओ 1 जनवरी से 1 फरवरी एक महीना होता है, 1 फरवरी से 1 मार्च दूसरा महीना होता है, 1 मार्च से 1 अप्रैल तीसरा महीना होता है। तो 1 अप्रैल को तीसरा महीना खत्म हो जाएगा, तो यहां पे हम लिखेंगे 1 अप्रैल 2005, बिल्कुल सही बात। अब इसमें आपको 3 दिन ग्रेस पीरियड के ऐड करने हैं। 3 दिन किसके ऐड करने हैं? ग्रेस पीरियड के। तो 1 तारीख का दिन ले लो, 2 तारीख का दिन ले लो, 3 तारीख का दिन ले लो। 3 दिन बाद तारीख क्या आएगी सर? 3 दिन बाद जो तारीख आएगी वो 4 अप्रैल 2005 आएगी। इस 4 अप्रैल 2005 को कोई भी पब्लिक हॉलिडे होता है क्या? नहीं। तो इसका मतलब बिल की मैच्योरिटी डेट क्या आ जाएगी? 4 अप्रैल 2005। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो ऑप्शन सी होगा, 4 अप्रैल 2005। आपको 4 अप्रैल 2005 पे लॉक लगाना है। तो यहां पर देखा जाए तो अलका बिल्कुल ये क्लास रेगुलर होती है, बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप, रेगुलर होगी। कार्तिक पांडे का बिल्कुल सही है, मीनाक्षी का बिल्कुल सही है। फुल गेमिंग आपका ओरिजिनल नेम क्या है वो बताएं, मुझे बोलने में थोड़ा सा आसानी रहेगा। क्वेश्चन नंबर 3 का आप लोग जो आंसर बता रहे हैं ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है कि 4 अप्रैल 2005। समझ रहे हो आप कैसे आया भाई? 1 जनवरी का बिल था, आप समझो ना, 3 महीने अपने को जोड़ना है क्योंकि क्वेश्चन में लिखा हुआ है। तो 1 जनवरी से 1 फरवरी, 1 फरवरी से 1 मार्च, 1 मार्च से 1 अप्रैल, 3 महीने खत्म। 1 तारीख को 3 महीने खत्म हो जाएंगे, समझ रहे हो? 1 तारीख के दिन, जिस दिन 1 तारीख लग जाएगी उस दिन 3 महीने खत्म हो जाएंगे। अब आपको 1 तारीख का दिन पूरा काउंट करना है ग्रेस पीरियड में, 2 तारीख का दिन पूरा काउंट करना है ग्रेस पीरियड के लिए, 3 तारीख का दिन पूरा काउंट करना है ग्रेस पीरियड के लिए। तो 3 तारीख के बाद जो तारीख आ रही है उसे हम 4 अप्रैल बोलेंगे। 4 अप्रैल 2005 हमारा बिल्कुल सही उत्तर है, 101% बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ऑप्शन सी पे आप लगा दीजिएगा ताला। अगला प्रश्न, Which of these, which of these is not an essential requirement of a valid bills of exchange? इसमें से कौन सा, आ, मान के चलना वापस से, which of these is not an essential requirement of a valid bills of exchange?
मतलब इनमें से कौन सा एसेंशियल रिक्वायरमेंट नहीं है, मतलब वैलिड Bills Of Exchange के लिए इनमें से किसकी रिक्वायरमेंट नहीं है ये पूछा है। एक्सेप्टेंस की रिक्वायरमेंट नहीं है, कंसिडरेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, स्पेसिफिक सम पेबल की रिक्वायरमेंट नहीं है या राइटिंग की रिक्वायरमेंट नहीं है। बताइए इनमें से किसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। आप लोगों से पूछा जा रहा है एक वैलिड Bills Of Exchange के लिए इनमें से किसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, ये आप लोगों से पूछा जा रहा है। बताइए बच्चों किसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। देखो एक्सेप्टेंस की रिक्वायरमेंट बिल्कुल है, स्पेसिफिक सम पेबल मतलब जो अमाउंट पे करना है उसकी रिक्वायरमेंट बिल्कुल है, राइटिंग में होना चाहिए ये रिक्वायरमेंट है, पर लेकिन ये रिक्वायरमेंट नहीं है, मतलब ये रिक्वायरमेंट नहीं है, इसी कारण से ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर होगा। तो जो बच्चे ऑप्शन बी बोल रहे हैं वो बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं, जो बच्चे उसके अलावा बोल रहे हैं वो गलत दे रहे हैं, अपनी गलती सुधारें आप कि which of these is not an essential requirement of a valid Bills Of Exchange, इनमें से कौन सा एसेंशियल रिक्वायरमेंट नहीं है वैलिड Bills Of Exchange के लिए, तो इसका जवाब हो जाएगा गाइस कंसिडरेशन, ऑप्शन बी हम लोगों का बिल्कुल सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, which of these is not an essential requirement of a valid promissory note, मतलब एक वैलिड प्रोमिसरी नोट के लिए इनमें से कौन सा एसेंशियल रिक्वायरमेंट नहीं है। एक वैलिड प्रोमिसरी नोट के लिए इनमें से कौन सा एसेंशियल रिक्वायरमेंट नहीं है, इसका जवाब आपको देना है। एक वैलिड प्रोमिसरी नोट के लिए इनमें से कौन सा एसेंशियल रिक्वायरमेंट नहीं है, इसका जवाब आपको देना है। Option A acceptance, option B unconditional, option C maker and payee और option D all the three. बोलिए क्या है प्रोमिसरी नोट के लिए इनमें से कौन सा एसेंशियल रिक्वायरमेंट नहीं है, इसका जवाब आपको देना है। एक प्रोमिसरी नोट जो होता है ना उसमें इनमें से कौन सा एसेंशियल रिक्वायरमेंट नहीं है, इसका जवाब आप देंगे। तो गाइस देखो मैं आपको समझाता हूँ, एक्सेप्टेंस जो है ना वो एसेंशियल रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि प्रोमिसरी नोट में एक्सेप्टेंस की जरूरत ही नहीं होती है। जो इंसान प्रॉमिस कर रहा है ना वही तो लिख के दे रहा है, तो जब वो खुद लिख के दे रहा है तो बाय डिफॉल्ट एक्सेप्टेंस हो गई। तो प्रोमिसरी नोट में एक्सेप्टेंस की कभी जरूरत नहीं होती है। हाँ, अनकंडीशनल मैनर पे बनता है प्रोमिसरी नोट भी। मेकर और पेई, यहाँ पे दो ही दो ही पार्टी होती है प्रोमिसरी नोट में, एक तो मेकर और एक पेई, ठीक है, और ऑल द थ्री, तो ऑल द थ्री हो नहीं सकता। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए पे आपको लॉक लगाना है। Bills receivable book is a part of the, बताओ बच्चों बिल्स रिसीवेबल बुक बताओ किसका पार्ट है। बिल्स रिसीवेबल बुक इनमें से किसका पार्ट है? क्या यह लेजर का पार्ट है, क्या यह बैलेंस शीट का पार्ट है, क्या यह जर्नल का पार्ट है, या यह प्रॉफिट का पार्ट है? बताइए बच्चों विनिमय विपत्र इनमें से किसका भाग है, Bills Of Exchange किसका पार्ट है, ये आपसे पूछा है। तो Bills Of Exchange बुक जो है वो बताओ हमारी कौन सी बुक है, प्राइमरी बुक। और जो भी हमारी प्राइमरी बुक होती है ना उन सभी बुक्स को अपन क्या कहते हैं, जर्नल। तो गाइस Bills Of Exchange हम लोगों की एक तरीके से प्राइमरी बुक मानी जाती है, और जो हमारी प्राइमरी बुक मानी जाती है उस बुक को अपन क्या कह देते हैं, उस बुक को अपन जर्नल कहते हैं। इसलिए ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा। आपको ऑप्शन सी पे लॉक लगाना है जर्नल, क्योंकि Bills Of Exchange बुक जो है, बिल्स रिसीवेबल बुक जो है वो हमारी जर्नल है, प्राइमरी बुक है। ऐसे ही सेम बिल्स पेबल बुक भी हमारी प्राइमरी बुक है। तो बिल्स रिसीवेबल बुक हमारी प्राइमरी बुक है बिल्स पेबल बुक भी हमारी प्राइमरी बुक है, और जो बुक हमारी प्राइमरी बुक होती है वो किसका पार्ट होती है गाइस? जर्नल का पार्ट होती है। दैट्स वाई ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, 15 अगस्त 2005 की बात है गाइस, 15 अगस्त 2005 की बात है। एक्स ड्रॉ कर रहा है वाई पर तीन महीने का बिल, वो भी बीस हजार रुपए का, ट्वेंटी थाउजेंड का बिल ड्रॉ किया एक्स ने वाई पर, ठीक है। उसके बाद में 18 नवंबर को सडन हॉलीडे आ जाता है। अगर 18 नवंबर को एक सडन हॉलीडे है तो आपसे मैच्योरिटी, बिल की मैच्योरिटी पूछी है, मतलब बिल की परिपक्वता तिथि आपसे पूछी है। आपको इस क्वेश्चन को हल करके बताना है कि उपरोक्त प्रश्न में बिल की परिपक्वता तिथि क्या रहने वाली है। आपको क्वेश्चन समझ में आ गया क्या? देखो गाइस, मैं आपको वापस यहाँ पे लिख के बता रहा हूं कब बिल लिखा जा रहा है। सर 15 अगस्त 2005 को। बच्चों कब लिखा जा रहा है? सर 15 अगस्त 2005 को बिल लिखा जा रहा है। बहुत बढ़िया बात है। कितने महीने का बिल लिखा जा रहा है जी? सर तीन महीने के लिए बिल लिखा जा रहा है। बहुत बढ़िया बात है। अब 15 अगस्त में आपको कितने महीने जोड़ने हैं जी? तीन महीने अपने को जोड़ने हैं। 15 अगस्त से 15 सितंबर, 15 सितंबर से 15 अक्टूबर, 15 अक्टूबर से 15 नवंबर, हो गए तीन महीने कंप्लीट। चलो बहुत बढ़िया। तो यहां पर अपन क्या लिखेंगे साहब? 15 नवंबर 2005 लिखेंगे। इसमें प्लस बोलो कितने दिन करेंगे जी हम? तीन दिन प्लस करेंगे। कर दो तीन दिन प्लस, तो 15 का पूरा दिन लेना है आपको, 16 का पूरा दिन लेना है आपको, 17 का पूरा दिन लेना है आपको। तो बताओ दिन, बताओ डेट कौन सी आ जाएगी? सर 18 नवंबर 2005 आ जाएगी। और 18 नवंबर 2005 को सडन हॉलीडे आ गया, मतलब कि इमरजेंसी हॉलीडे लग गया, जो हमको 18 तारीख को पता चला, और 18 को पता चला, इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो 19 नवंबर 2005 होगा। और आपको 19 नवंबर 2005 में लॉक लगाना है। 19 नवंबर 2005 हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। तो जो बच्चे सही आंसर दे रहे हैं सच में बहुत तारीफ के काबिल थे, हैं और रहेंगे। लाइक करना मत भूलिएगा। क्वेश्चन बहुत आसान था। 15 अगस्त 2005 में तीन महीना जोड़ना था। तीन महीने जोड़ने के बाद हमारे पास में डेट आ गई 15 नवंबर 2005। इसमें अपन ने तीन दिन और जोड़ दिए। 15 नवंबर 2005 में तीन दिन जोड़ेंगे गाइस, तो अपने पास में 19 नवंबर 2005 आ गया। और ये जो 19 नवंबर 2005 होगा ये अपना मैच्योरिटी डेट कहलाएगा और ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही आंसर कहलाएगा। Next, how many parties are usually found in case of bills of exchange? Guys bills of exchange में मतलब विनिमय विपत्र में टोटल कितनी पार्टीज होती है, ये आपसे पूछा है कि विनिमय विपत्र में Bills Of Exchange में टोटल कितनी पार्टीज होती है। तो Bills Of Exchange में टोटल होती है साहब तीन पार्टी। अब वो तीन पार्टी कौन कौन सी होती है जी? तो तीन पार्टीज में आपको बताता हूं। एक तो होता है बिल लिखने वाला पर्सन, तो जो बिल लिखने वाला पर्सन होता है वो कहलाता है ड्रॉवर। एक होता है बिल को एक्सेप्ट करने वाला पर्सन, और जो बिल को एक्सेप्ट करने वाला पर्सन होता है वो कहलाता है ड्रॉवी। और एक होता है पेमेंट प्राप्त करने वाला पर्सन, और जो पेमेंट प्राप्त करने वाला पर्सन होता है वो कहलाता है पेई। तो यहाँ पे आपको मैं बताना चाहूंगा कि जो विनिमय विपत्र होता है, जो Bills Of Exchange होता है, आपसे ये पूछा है प्रेम मोहब्बत से कि इसमें टोटल कितनी पार्टीज होती है, तो आपको ये जवाब देना है कि इसमें तीन पार्टी होती है। पहली पार्टी ड्रॉवर होती है, दूसरी पार्टी ड्रॉवी होती है, तीसरी पार्टी पेई होती है। ड्रॉवर वो होता है जो बिल को लिखता है, ड्रॉवी वो होता है जो बिल को एक्सेप्ट करता है, पेई वो होता है जो बिल का पैसा प्राप्त करता है। कुछ केसेस में ड्रॉवर और पेई दोनों इक्वल हो सकते हैं, ड्रॉवर और पेई दोनों इक्वल हो सकते हैं, पर यह मान के चलना ड्रॉवर और पेई अलग अलग भी हो सकते हैं। समझ रहे हो मेरी बात? मैं क्या बोलना चाह रहा हूं कि ड्रॉवर बताओ पेई के बराबर हो सकता है, और कई बार ऐसा भी होगा कि ड्रॉवर और पेई दोनों क्या होंगे, अलग अलग भी होंगे। ठीक है, चलिए तो ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा, सभी लोग देखेंगे। How many parties are there in promissory note, मतलब प्रतिज्ञा पत्र में टोटल कितनी पार्टीज होती है गाइस? तो प्रतिज्ञा पत्र में कितनी पार्टी होगी जी? दो पार्टी होगी। प्रतिज्ञा पत्र में कितनी पार्टी होगी? दो पार्टीज होती है प्रतिज्ञा पत्र में। एक तो कौन? प्रॉमिसर, एक होता है प्रॉमिसी। प्रॉमिसर और प्रॉमिसी, प्रॉमिस करने वाला पर्सन और पैसा प्राप्त करने वाला पर्सन, या तो आप उसको बोलते हो मेकर एंड पेई, मतलब एक तो मेकर होगा जो प्रॉमिसरी नोट बनाएगा और एक पेई जिसको वो पैसा प्राप्त होगा। तो प्रॉमिसरी नोट के केस में टोटल कितनी पार्टीज होगी? दो पार्टीज होगी। वो दो पार्टीज कौन कौन सी हो गई? एक तो वो जो प्रॉमिसरी नोट लिखेगा, जो प्रतिज्ञा करेगा, उसे हम बोलते हैं मेकर, और जिसको पैसा प्राप्त होगा उसे बोलेंगे पेई। ठीक है साहब, चलिए उसी के साथ में नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, बिल्स रिसीवेबल अकाउंट। गाइस आपसे पूछा है bills receivable account, BR account कौन सा अकाउंट है? क्या ये हमारा एक्सपेंसेस अकाउंट है, या अपना असेट अकाउंट है, या हमारा लाइबिलिटी अकाउंट है, या अपना रेवेन्यू अकाउंट है? तो गाइस आप बताएंगे कि बिल्स रिसीवेबल अकाउंट, क्या लगता है आप लोगों को कि प्राप्य विपत्र खाता, बताइए इनमें से कौन सा खाता है बिल्स रिसीवेबल अकाउंट? बताएं बच्चों कौन सा अकाउंट है? क्या बिल्स रिसीवेबल अकाउंट अपने लिए एक्सपेंसेस अकाउंट माना जाएगा, क्या बिल्स रिसीवेबल अकाउंट अपना असेट्स अकाउंट माना जाएगा, क्या बिल्स रिसीवेबल अकाउंट अपना लाइबिलिटी अकाउंट माना जाएगा, या बिल्स रिसीवेबल अकाउंट अपना रेवेन्यू अकाउंट माना जाएगा? तो क्योंकि बिल्स रिसीवेबल अपने लिए एक तरीके से असेट है और असेट ऑलवेज डेबिट होती है, that's why bills receivable account हमारे लिए असेट अकाउंट माना जाएगा, हम इसको असेट्स बोलेंगे। बिल्स रिसीवेबल अकाउंट एक तरीके से कौन सा अकाउंट है? असेट अकाउंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप MP TET first grade commerce, MP TET first grade economics, Haryana PGT commerce, KVS PGT commerce, KVS PGT economics और साथ में अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं इन सभी की और आप कंफ्यूज हैं, आपका कोई मित्र है जो MP TET first grade commerce में बैठना चाहता है, तैयारी करने के लिए कुछ पता नहीं चल पा रहा कहां से ले, आपका कोई मित्र है जो केवीएस pgt commerce में बैठना चाह रहा है, उसको तैयारी करनी है, अच्छी तैयारी करनी है, पर उसको वो कंफ्यूज है कहां से करें, तो आप सभी स्टूडेंट्स का कंफ्यूजन मैं दूर करता हूं। आप rpsc adda पे विश्वास करें, rpsc adda की एप्लीकेशन को डाउनलोड करें। rpsc adda ने अपनी एप्लीकेशन पर आप सभी प्रकार के विद्यार्थियों के लिए अलग अलग कोर्सेज जिसके अंदर हम आपको दे रहे हैं रिकॉर्डेड लेक्चर्स। जी हाँ साथियों, हम आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स दे रहे हैं। इंग्लिश और हिंदी माध्यम में आपको अलग से क्वेश्चन दे रहे हैं, इंग्लिश और हिंदी माध्यम में आपको अलग से नोट्स दे रहे हैं, डाउट क्लियरिंग सेशन हम आप लोगों के कर रहे हैं, और इसके साथ साथ हम आपको क्या फैसिलिटी देंगे, और इसके साथ साथ आपको हम ना टेस्ट सीरीज भी देंगे आपके एग्जामिनेशन पैटर्न के अकॉर्डिंग। तो आप लोग बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, rpsc adda का कोर्स परचेज कीजिए। हमारे यहाँ पे 15 से भी अधिक chartered accountant, company secretary, PhD holder और असिस्टेंट प्रोफेसर्स की टीम यहाँ पर पढ़ाया जाता है। हर विषय के विशेषज्ञ यहाँ पे आपको नजर आएंगे। ऐसा नहीं होगा कि एक ही टीचर सभी प्रकार के सब्जेक्ट्स को पढ़ाकर अपने अनुभव आपके साथ साझा करेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। विषय विशेषज्ञों के द्वारा क्लासेस ली जाएगी, प्रॉपर क्लासेस मिलेगी। और भी अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए आप हमारी हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करें। उसके बाद अगर आपका दिल कहता है ऑल इज वेल तो जाके आप हमारे यहाँ से कोर्स परचेस करें और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएं। हम आपके साथ हैं। अगला प्रश्न अब मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं। अगला प्रश्न है 11वें नंबर का। एक्स ने ड्रॉ किया एक बिल वाई पर तीस हजार रुपए का 1 जनवरी 2005 को। कब लिखा? 1 जनवरी 2005 को। किसने किस पर बिल लिखा? एक्स ने वाई पर बिल लिखा। उसके बाद में एक्स ने ये बिल एक्सेप्ट किया 4 जनवरी 2005 को। लिखा तो 1 तारीख को, एक्सेप्ट किया 4 तारीख को। बिल का पीरियड 3 महीने का था। कौन सा वाला बिल था ये? आफ्टर डेट वाला बिल था। What will be the maturity? आपको मैच्योरिटी चाहिए, बोलो क्या चाहिए? मैच्योरिटी। आई बस समझ में। अब सुनो, अगर ये बिल ऑन साइट होता, मतलब दर्शनीय बिल होता, तो दोस्तों दर्शनीय बिल होता तो अपन परिपक्वता तिथि निकालने के लिए बिल को स्वीकार करने की तिथि में हम बिल की अवधि को जोड़ते और उसके बाद 3 दिन जोड़ते। ये बिल है तिथि के पश्चात, मतलब कि आफ्टर डेट। तो आफ्टर डेट वाले केस में अपने को सिंपल सी मैच्योरिटी डेट कैसे निकालनी है? जिस दिन हमने बिल लिखा वो टाइम लेना है, उसके अंदर अपने को अवधि जोड़नी है, उसके बाद अपने को 3 दिन ग्रेस पीरियड के जोड़ने हैं, हमारे पास में मैच्योरिटी डेट आ जाएगा। तो मुझे बताएं बिल अपने किस तारीख को लिखा जी? 1 जनवरी 2005 को बिल लिखा, ठीक है। कितने महीने का बिल लिखा साहब? 3 महीने का बिल लिखा। बताओ 1 जनवरी 2005 में 3 महीने जोड़ो, 1 जनवरी से 1 फरवरी, 1 फरवरी से 1 मार्च, 1 मार्च से 1 अप्रैल, तो यहाँ पे आ जाएगा अपने पास में 1 अप्रैल 2005 और इसमें आपको जोड़ना है 3 दिन, जोड़ना है 3 दिन। चलो अब तो 3 दिन जोड़ोगे आप तो 1 तारीख का पूरा दिन, 2 तारीख का पूरा दिन, 3 तारीख का पूरा दिन, बोलो डेट क्या आ जाएगी सर? 4 अप्रैल 2005 अपने पास में डेट आएगी। और ये जो 4 अप्रैल 2005 है ये हमारा मैच्योरिटी डेट है। ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है बेटा। सर यूकेपीएससी के यूनिट वाइज एमसीक्यूज करा दीजिए। बिल्कुल कराया बेटा मैंने, आप देखिए यूकेपीएससी की प्लेलिस्ट आप जाकर देख सकते हो। यूकेपीएससी के सिलेबस में जितने भी चैप्टर्स हैं हर चैप्टर्स के क्वेश्चंस मैंने आपको कराए, आप आराम से उस सिलेबस को खोलकर देखिए, आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर, how many days of grace period is given for the payment of bills of exchange. Bills of exchange के केस में कितने दिन का ग्रेस पीरियड होता है?
Bills Of Exchange के केस में दोस्तों कितने दिन का ग्रेस पीरियड होता है? तीन दिन का, सात दिन का, पंद्रह दिन का या पांच दिन का? तो इसका जो आंसर आएगा वो तीन दिन होगा। Bills Of Exchange के केस में जो ग्रेस पीरियड होता है वो तीन दिन का होता है। अगला प्रश्न, which of these is not essential requirement of a bills of exchange? इनमें से Bills Of Exchange के लिए एसेंशियल रिक्वायरमेंट नहीं है। क्या रिक्वायरमेंट एसेंशियल नहीं है, क्या जरूरी बात नहीं है? तो एक्सेप्टेंस बिल्कुल जरूरी बात है, पेएबल टू बियरर ये भी जरूरी बात है, क्रॉसिंग करना जरूरी बात नहीं है, ग्रेस पीरियड बिल्कुल जरूरी बात है। तो Bills Of Exchange के केस में क्रॉसिंग करना बिल्कुल भी जरूरी बात नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो ऑप्शन सी होगा, क्रॉसिंग। विनिमय विपत्र के अंदर स्वीकृति बहुत आवश्यक है। विनिमय विपत्र के अंदर जो अमाउंट है वो बियरर को पे करना बहुत आवश्यक है। विनिमय विपत्र के अंदर आप मान के चलिएगा अनुग्रह दिवस बहुत आवश्यक है, पर विनिमय विपत्र के अंदर बेचान करना आवश्यक नहीं है। तो इसी कारण से इसका जो उत्तर होगा वो ऑप्शन सी होगा। ऑप्शन सी पे आपको लगाना है ताला। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर, at the time of endorsement of a bill the drawee debit. बताओ जब बिल एंडोर्स होता है, मतलब बिल का जब बेचान होता है तो ड्रॉवी क्या एंट्री करेगा? जैसे मान लो ये ए है और ये मान लीजिए साहब कौन है दोस्तों, बी है। अब बताओ बिल को बेचान ए करेगा ना भाई, बिल ए देगा अपने लेनदार को, तो इसकी एंट्री या तो ए करेगा या ए का लेनदार करेगा। बेटा बी तो ड्रॉवी है, बी को क्या मतलब है? अरे बी की बला से ए उस बिल को देखे, हाथ में रखे, लेट कर सोए या उसके ऊपर पोए खाए या उसका हवाई जहाज बना के उड़ाए, बी को उससे क्या मतलब? बी को कोई मतलब नहीं है। बी को केवल इतना मतलब है कि जिस दिन बिल का मैच्योरिटी डेट आएगा, जो भी इंसान बिल को लेकर आएगा मुझे उसको पैसा देना है। समझ रहे हो आप मेरी बात? तो मैं यहाँ पे क्या वो लिखा हुआ है कि एंडोर्समेंट हो रहा है, तो बिल का जो ड्रॉवी है वो किसको डेबिट करेगा? तो भाई बिल का ड्रॉवी है ना, यहाँ पे किसी भी अकाउंट को डेबिट नहीं करेगा। ड्रॉवी अपनी बुक में कोई एंट्री पास नहीं करेगा। हाँ, ड्रॉवर अपनी बुक में एंट्री जरूर पास करेगा। जो ड्रॉवर होता है ना दोस्तों वो बुक्स में एंट्री पास करेगा, पर जो ड्रॉवी होगा ना वो बुक्स में एंट्री पास नहीं करेगा। इसलिए ऑप्शन सी पे आपको लॉक लगाना है। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा, सभी लोग ध्यान से देखोगे। Accommodation bill are written for which of these purpose, मतलब कि जो हमारे सहायतार्थ बिल होते हैं वो किस पर्पस के लिए लिखे जाते हैं। तो नाम से पता चल रहा है सहायता करने के लिए, ठीक है। Option A genuine trade reason, मतलब जो ट्रेड रीजन है उसके लिए, टू अकोमोडेट ईच अदर, एक दूसरे की मदद के लिए, फॉर इन्वेस्टमेंट मतलब कि विनियोग के लिए, या एज अ श्योरिटी, श्योरिटी के लिए। तो गाइस सहायतार्थ बिल एक दूसरे की सहायता करने के लिए लिखे जाते हैं, इसमें कोई दोराहे वाली बात नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो ऑप्शन बी होगा। ऑप्शन बी बोले तो टू अकोमोडेट ईच अदर, मतलब एक दूसरे की सहायता करने के लिए सहायतार्थ बिल लिखे जाते हैं, अनुग्रह बिल लिखे जाते हैं। इतना आप लोगों को समझ में अच्छे तरीके से आ गया होगा। अगला प्रश्न आपके सामने, at the time of drawing a bill, drawing मतलब बिल को लिखना, The drawer credit, तो ड्रॉवर क्या करेगा क्रेडिट, किस अकाउंट को करेगा क्रेडिट? जब बिल लिखते ना, बिल, जब बिल को लिखा जाएगा, जब बिल को कौन लिखेगा? ड्रॉवर। किस खाते को करेगा क्रेडिट, आपसे पूछा है। तो बच्चों देखो, बिल को जब ड्रॉवर लिखेगा तो ड्रॉवर के लिए बी आर तो हो जाएगी असेट्स, तो वो बी आर अकाउंट तो डेबिट करेगा और साथ में, साथ में ड्रॉवी के अकाउंट को क्रेडिट करेगा। बोलो किसके खाते को क्रेडिट करेगा? ड्रॉवी के अकाउंट को क्रेडिट करेगा। तो डेटर अकाउंट को करेगा क्रेडिट, क्रेडिटर को करेगा क्रेडिट, बीआर को करेगा क्रेडिट या बिल्स पेबल को करेगा क्रेडिट। तो यहां पर देखना ड्रॉवर के लिए जो ड्रॉवी होता है ना, ड्रॉवी वो कौन होता है? डेटर। अरे ड्रॉवर के लिए ड्रॉवी कौन होगा? डेटर होगा। तो जब बिल को लिखा जाता है ना तो ड्रॉवी अकाउंट होता है क्रेडिट, डेटर की मतलब ड्रॉवर की बुक में। तो ड्रॉवर की बुक में ड्रॉवी अकाउंट होगा क्रेडिट और यहां पे ड्रॉवी कौन है? डेटर। तो डेट्स वाई करेक्ट आंसर क्या हुआ? डेटर। ऑप्शन ए पे आपको टिक लगाना है, ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही है। जो बच्चे आंसर दे रहे हैं, जो कमेंट कर रहे हैं, वो तारीफ के बिल्कुल काबिल है। ऑप्शन ए पे आपको जाना है। Which of these account is debited by drawee of a bills of exchange on its discounting? Which of these account is debited, debited by a drawee? इनमें से किस खाते को डेबिट करेगा ड्रॉवी जब Bills Of Exchange डिस्काउंट होगा? वापस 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 वही बात, विनिमय विपत्र को आप किसी को बेचान करो, विनिमय विपत्र को आप डिस्काउंट कराओ, विनिमय विपत्र का आप संग्रह के लिए भेजो। अरे ड्रॉवी को क्या लेना देना है? Which of these account is debited by drawee? Drawee क्यों डेबिट करेगा जब बिल ऑफ एक्सचेंज डिस्काउंट कराओगे आप? Bills Of Exchange के डिस्काउंट के केस में ड्रॉवी के द्वारा ना तो कोई एंट्री की जाती थी ना कोई एंट्री की जाएगी, ये मान के चलिएगा। आंसर आ जाएगा none of this. Question number 17 का ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, which of these way a bill of exchange can not be dispose of? इनमें से Bills Of Exchange डिस्पोज नहीं हो सकता, ऐसा कौन सा तरीका है जिसको हम डिस्पोज करने के लिए अप्लाई नहीं करेंगे? Discounting with the bank bills of exchange हो सकता है, रिटेन टिल मैच्योरिटी मतलब बिल को मैच्योरिटी तक रिटेन करना ये भी हो सकता है, एंडोर्समेंट टू क्रेडिटर ये भी पॉसिबल है, डिस्ट्रॉय करना यार Bills Of Exchange को डिस्ट्रॉय करना, Bills Of Exchange को डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते आप, समझ रहे हो मेरी बात, ये वे गलत है। तो ऑप्शन डी हमारा बाबू क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन डी पे आपको लगाना है ताला। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, bill receivable endorse are debited to, मतलब जब drawer bill of exchange endorse करेगा किस अकाउंट को डेबिट करेगा? तो मुझे बताओ ड्रॉवर Bills Of Exchange किसको देता है, किसको देता है? अपने क्रेडिटर को देता है। तो जब drawer bills of exchange creditor को देगा तो नो डाउट क्रेडिटर से लाइबिलिटी कम होगी, और जब क्रेडिटर से लाइबिलिटी कम होगी तो अपने को क्रेडिटर अकाउंट को बोलो क्या करना होगा, डेबिट करना होगा, और बिल्स रिसीवेबल अकाउंट को क्रेडिट करना होगा। तो इसका जो आंसर आएगा वो क्रेडिटर अकाउंट आएगा। ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। Next question, which of these parties can be payee also? इनमें से कौन सी पार्टी है जो पेई भी बन सकता है? अरे इनमें से कौन सा व्यक्ति है जो प्राप्तकर्ता भी बन सकता है? मैंने आपको क्या सिखाया था कि जो ड्रॉवर होता है ना, बिल को लिखने वाला, वो बिल का प्राप्तकर्ता भी हो सकता है, वो पेई भी हो सकता है। तो इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ड्रॉवर होगा। दोस्तों मजा आया आपको 20 क्वेश्चंस करके। चलिए last but not least, if you want to purchase our course, if you want to get the examination of MPTET First Grade Commerce, MPTET First Grade Economics, KVS PGT Commerce, KVS PGT Economics and Haryana PGT Commerce, अगर आप इन किसी एग्जाम को देना चाहते हैं, क्रैक करना चाहते हैं, सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं, कंफ्यूज हैं, चिंता मत कीजिए, हम हैं आपके साथ। RPSC adda है आपके साथ। आज ही अपना मोबाइल उठाएं, RPSC adda का ये कोर्स परचेस करें, तैयारी चालू करें। हिंदी इंग्लिश माध्यम के लिए बिल्कुल पूरी व्यवस्था की गई है, नोट्स आपको मिल जाएंगे, क्वेश्चन बैंक आपको मिल जाएगा, डाउट क्लियर हो जाएंगे, रिकॉर्डेड लेसन आपको मिल जाएंगे। और इससे बड़ी बात, आप लोगों को मान के चलिएगा टेस्ट सीरीज भी हम आपको देने वाले हैं, ठीक है। फीस भी बहुत कम है, टू ट्रिपल नाइन का कोर्स यहाँ पे आपको वन फोर डबल नाइन में मिल रहा है एंड इधर टू ट्रिपल नाइन का कोर्स आपको टू फोर डबल नाइन में मिल रहा है। पंद्रह से भी अधिक chartered accountant, company secretary, PhD holder, assistant accountant की टीम आपको पढ़ा रही है। विषय विशेषज्ञ के जो हमारे विषय विशेषज्ञ है ना, वो आपको पढ़ाएंगे। और मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर आपका जुनून है सरकारी नौकरी पाने का, तो हमारा भी जुनून है आपको सरकारी नौकरी दिलाने का, ठीक है गाइस। तो last but not least, last में दो पंक्तियां आपको बोल के सुनाना चाहूंगा कि जिसने भी किया है कुछ बड़ा, वो कभी भी किसी से नहीं डरा गाइस, ये मान के चलिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद। Let's crack it, bye.